इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Sinomet Nasal Spray एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल नाक बंद के इलाज में किया जाता है। यह एलर्जी, हे फीवर, साइनस जलन और सामान्य सर्दी से जुड़ी भीड़ का इलाज करता है। यह नाक में सूखापन या जलन को भी कम करता है और सुखदायक प्रभाव प्रदान करता है। Sinomet Nasal Spray का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार ही किया जाना चाहिए। इसे अधिक बार या अनुशंसित से अधिक समय तक उपयोग न करें। आमतौर पर आपको इसका उपयोग करने से पहले अपनी नाक को धीरे से फूंकना चाहिए। दवा को दूसरे में लगाते समय एक नथुने को बंद रखें और फिर यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह नाक में गहराई तक पहुंच जाए, इसे सूंघें। फिर दूसरे नथुने के लिए दोहराएं। यह बहुत जल्दी राहत देता है और कई घंटों तक चल सकता है। सबसे आम दुष्प्रभाव नाक की परेशानी, नाक में जलन, छींकने और सूखी नाक हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अगर ये आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो आपका डॉक्टर इन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको किडनी या लीवर की कोई बीमारी है, ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक लिख सके। आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।